Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम आपका chapter two components of food science का क्लास सिक्स का कंटिन्यू करेंगे और ये है पार्ट फाइव वीडियो। ओके, इस वीडियो में हम पिछले वीडियो में सॉरी हमने ये कंप्लीट कर लिया था कि जो हमें न्यूट्रिएंट्स है वो हमारी बॉडी को क्यों चाहिए होते हैं। इस वीडियो में हम शुरू करेंगे एक्टिविटी थ्री। देखते हैं इस एक्टिविटी से हमारा कौन सा नया टॉपिक जुड़ा हुआ है। टेक अ टमेटो और a fruit like a lemon. Tomato लेना है या लेमन जैसा कोई फ्रूट लेना है, मतलब गोल गोल वाला, ठीक है, और उसको छोटे छोटे पीसेस में काट देना है। Do your hands get wet while doing so? Obviously देखो, जब आप टमेटो, इस बेस्ट एग्जांपल है टमेटो, जब आप टमेटो लोगे और टमेटो को काटोगे ना, आप मत काटना, ठीक है, किसी से बड़े से कटवाना, तो जब आप उसको काटोगे ना तो आपके हैंड, उसके हैंड जो है वो गीले हो जाएंगे, वेट हो जाएंगे, ठीक है। Carefully observe whenever fruits and vegetables are being cut, peeled, grated, mashed at your home. जब भी कोई भी वेजिटेबल फ्रूट आपके घर में छीला जाता है, ग्रेटर किया जाता है या मैश किया जाता है, मतलब मैश मतलब चुरकन सा बनाया जाता है आपके घर में, तो आप उसको केयरफुली ऑब्जर्व करना। Do you find any fresh vegetable और fruit do not contain some water? आपको ये तो पता ही होगा, मतलब ये आप थोड़ा सा इतना अगर आप ये सब करें, आपने टमाटो को ऐसे काटते हुए किसी को अगर देखा, आपने कोई भी वेजिटेबल को काटते हुए, आप देखोगे कि उसके अंदर वाटर है, ठीक है। We see many food material themselves contain a water. हम ये देखते हैं कि जो बहुत सारे फूड मटेरियल हैं वो खुद ही अपने अंदर क्या कंटेन करते हैं, वाटर। और फिर जब हम उनको सब्जियों में डालते हैं, सब्जियां बनाते हैं, तो हम सब्जियों के अंदर भी क्या डालते हैं, वाटर। फिर जब सब्जियां बन जाती है तो सब्जियों को जब हम चपाती के साथ खाते हैं तो उसके बाद भी हम क्या पीते हैं, वाटर, ठीक है। तो to extend your body needs met by water, तो आपकी वाटर के साथ आपकी कहीं ना कहीं फ्रेंडशिप है। अब हम पढ़ते हैं बैलेंस डाइट। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। The food we normally eat in a days is our diet. जो हम फूड खाते हैं अपने डे में, दिन में, उसको हम डाइट कहते हैं, ठीक है, डाइट कहते हैं। लेकिन अगर दिन में हम जंकी फूड खा रहे हैं, junk food, junk food, junk food, तब वो बैलेंस्ड डाइट है कि अनबैलेंस्ड डाइट है? ऑब्वियसली डाइट का मतलब क्या हुआ, जो खाना खा रहे हो और जंक फूड खा रहे हो पूरे दिन, तो वो क्या हुआ, अनबैलेंस्ड डाइट हो गया, ठीक है, वो अच्छा डाइट नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। तो जो खाना आप अपनी ग्रोथ के लिए, अपने मेंटेनेंस, अपनी गुड हेल्थ के लिए खाते हो, ठीक है, जिससे आपको न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं राइट क्वांटिटी में। राइट क्वांटिटी का क्या मतलब है भाई? मतलब आपकी बॉडी में कार्बोहाइड्रेट भी जा रहा है, फैट भी जा रहा है, प्रोटीन भी जा रहा है, विटामिन भी जा रहा है, मिनरल्स भी जा रहा है, सब कुछ जा रहा है, ओके, ठीक है, ना ही ज़्यादा और ना ही बहुत थोड़ा, ठीक है, जिससे आपको ये सब मिल रहा है। मेरे हिसाब से जंक फूड से ये सब नहीं मिलेगा, ठीक है।
उसको, और जिसके अंदर रफेज और वाटर भी है, उस डाइट को आप बैलेंस डाइट कहते हो। आई होप ये बहुत क्लियर हो गया होगा आपको, ठीक है, कि देखो जो फूड हम सिंपली खाते हैं उसको आप कहते हो डाइट, और जो फूड आपको नुकसान पहुंचाता है, ठीक है, जो फूड, फूड आपकी जंक फूड अगर आप खा रहे हो पूरे दिन में, ठीक है, तो वो हो गया अनबैलेंस डाइट, ठीक है। लेकिन जो फूड आप ऐसा फूड खा रहे हो, देखो मैं डेफिनेशन बताती हूँ, the food which we eat, the food which is help for our growth and maintenance of the good health and we take it in a right quantities, ठीक है, not too much of one और not too much little of the other. That diet also contain a good amount of roughage and water, that diet is called a balanced diet. बचपन में आप इसकी डेफिनेशन पढ़ते थे कि जो, अ, राइट क्वांटिटीज में सारी सारी चीज़ें राइट क्वांटिटीज में ली जाती है उसको बैलेंस डाइट कहते हो। अभी यहाँ पे हमने कौन कौन सी चीज़ ऐड की है, साथ में ग्रोथ मेंटेनेंस वगैरह भी, ठीक है। Do you think that a people of all ages need the same type of food? क्या आप ये एक बहुत इम-, अच्छा क्वेश्चन है कि क्या सारे टाइप के जो मतलब बूढ़े बच्चे जवान लोगों को भी सेम टाइप का डाइट ही, अ, चाहिए होता है? Do you also think that what we need for the balance diet work depend upon the physical work do? हमारा जो बैलेंस डाइट होता है वो हमारे फिजिकल वर्क पे डिपेंड करता है, ओके। ऐसा नहीं है कि आप काम बहुत ज़्यादा कर रहे हो लेकिन आप ये सोच रहे हो कि मुझे घी ज़्यादा नहीं खाना चाहिए वरना ज़्यादा घी हो जाएगा बॉडी के लिए, ठीक है। तो क्या आप ऐसा सोचते हो कि जो आपकी बैलेंस डाइट है वो आपके फिजिकल वर्क पे डिपेंड करती है? मैं तो ऐसा सोचती हूँ, हाँ, क्योंकि अगर आप ज़्यादा काम कर रहे हो, आप हिम्मत वाला काम कर रहे हो, और अगर आप ये सोचते हो कि नहीं अगर मैं, अ, ज़्यादा घी खाऊंगा तो बैलेंस डाइट अनबैलेंस हो जाएगी। कैसे अनबैलेंस हो जाएगी? राइट क्वांटिटी में नहीं होगा, फैट थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे तो गलत बात है ना, क्योंकि आपका फिजिकल वर्क ज़्यादा है तो आपका जो बैलेंस डाइट होना चाहिए वो भी उसी के हिसाब से होना चाहिए, ठीक है। Prepare a chart of whatever, uh, you eat over a period of week. एक हफ्ते में आप टाइम टू टाइम क्या खाते हो उसका आप चार्ट बनाओ, ठीक है। Check whether all the न्यूट्, और आपको ये भी देखना है कि क्या सारे न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट हैं जो आपने फूड आइटम खाए हैं उसके अंदर, ठीक है। Pulses, ground nut, soybean, sprouted seed. Sprouted seed में मतलब क्या आता है? मूंग या बंगाल ग्राम, बंगाल चना, बंगाली चना। फर्मेंटेड फूड, फर्मेंटेड फूड मतलब जैसे इडलीज वगैरह। फर्मेंटेड क्यों कहा गया है? क्योंकि उसमें बैटर बना के रखा जाता है, ठीक है, वो थोड़ा फूल सा जाता है तो फर्मेंटेड उसको कहते हैं, ठीक है। अ कॉम्बिनेशन, फर्मेंटेड मतलब वो अभी आप फर्मेंटेशन भी आप आगे पढ़ोगे, ठीक है, तो अभी आप इतना सोचो जिसमें बैटर वगैरह बना के रखा जाता है। अ कॉम्बिनेशन ऑफ फ्लोर्स, ठीक है, फ्लोर्स का कॉम्बिनेशन मतलब आ, रोटी, थेपला, ठीक है, सीरियल्स, पल्सेस, दाल वगैरह, बनाना, स्पिनच, जैगरी, जैगरी मतलब गुड़, ये जित-, जितने भी वेजिटेबल है, जितने भी फूड है, ये सारी चीज़ें जितने की मैंने अपने नाम लिए हैं, ये सब है न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करते हैं। इसीलिए therefore one can eat a balance diet without expensive food material.
इसीलिए दुनिया का हर कोई बंदा बिना महंगा, मैंने महंगी की बात की है, बिना बिना पैसे की नहीं, बिना महंगा फूड खरीदे भी अपनी बैलेंस डाइट को स्ट्रॉन्ग रख सकता है, ठीक है। Eating is a right kind of a food is not enough, ठीक है। सही तरीके का खाना खाना इतना काफ़ी नहीं है, वो खाना कुक भी होना चाहिए अच्छे से, सो ताकि उसके सारे न्यूट्रिएंट्स लॉस ना हो जाए, गुम ना हो जाए। आर एवेडेड सम न्यूट्रिएंट्स। और आपको ये भी आ, पता है बात कि मतलब कुकिंग के टाइम पे आधे से ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स क्या हो जाते हैं, लॉस हो जाते हैं, ठीक है। If the vegetable and fruits, अगर आप वेजिटेबल को अच्छे से काट सॉरी अगर आप अच्छे से वेजिटेबल को वॉश करते हो काटने या छीलने से पहले, तो it may result in the loss of some vitamin, ठीक है। कुछ विटामिन्स का लॉस हो जाता है, मतलब कुछ ऐसे फ्रूट्स के आप छिलके निकाल देते हो, जो छिलके निकाल देते हो तो इसका मतलब आप कुछ विटामिन्स गुम कर रहे हो, ठीक है, लॉस कर रहे हो, okay. The skins of many vegetables and fruits contain the vitamin, क्योंकि बहुत सारे वेजिटेबल और फ्रूट्स की स्किन होती है जिनको आप छील देते हो, उसके अंदर विटामिन और मिनरल्स होते हैं। और ऐसा नहीं है कि मतलब आप फ्रूट्स को वॉश मत करो, लेकिन आप जब उसको बार बार वॉश करते हो ना तो वो मत करो, ठीक है। Similarly repeated washing of rice and pulses may remove some vitamin and minerals present in them. जब आप राइस को बार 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 ऊपर से वॉश करते रहते हो, आप देखते हो अपने मदर्स को देखते होगे, वो बार वॉश राइस को क्या करती हैं, वॉश करती हैं, लेकिन अगर आप बार बार उसको वॉश करते रहोगे ना तो उसके उसके ऊपर से जो विटामिन और मिनरल्स है वो गंदगी हटाने के लिए आप एक बार कर सकते हो, लेकिन अगर जब रिपीटिंग होगा तो वो विटामिन एंड मिनरल्स लॉस कर देगा। We all know that cooking improve the taste of, हम कुकिंग करते क्यों हैं? क्योंकि ताकि टेस्ट ऑफ फूड इम्प्रूव हो जाए और डाइजेस्ट भी हो जाए आसानी से, और इसीलिए हम कुकिंग की वजह से तो एक एडवांटेज ये हो गया कि अच्छा टेस्ट हो जाता है, डाइजेस्ट हो जाता है, लेकिन डिसएडवांटेज क्या हो गया, बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स गुम हो जाते हैं, बहुत सारे इतने अच्छे अच्छे प्रोटीन्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं, जो कि वाटर होता है, ये सब क्या होता है, ये सब डिसएडवांटेज है, okay. Vitamin C get easily destroyed by heat. और क्या देखो, विटामिन सी जो होता है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है कुकिंग के वक्त, okay. Would it not be sensible to include some fruits and raw vegetable in our diet? देखो, Boojho thought that the fats would be the best foods to eat all the time. Boojho सोचता है कि हर टाइम फैट ही फैट खाना चाहिए, ठीक है। अ कटोरी bowl of fat will give us more energy than the katori. वो ऐसा सोचता है कि एक कटोरी आपने फैट लिया है और एक कटोरी आपने क्या लिया है, रिच फूड लिया है, खाना लिया है, तो उसमें से अगर आपको चूज करने के लिए बोले ना तो आप एक कटोरी फैट खाओगे। ऐसा नहीं है, है दोनों एनर्जी गिविंग फूड, और आपने ये भी पढ़ा है कि ज़्यादा एनर्जी फैट देता है, ठीक है। तो अगर आप मुझे बताओ ये ज़्यादा एनर्जी देता है, ये कम एनर्जी देता है, अगर आप कम एनर्जी वाले को खाओगे और साथ में ज़्यादा एनर्जी वाले में से थोड़ा सा खाओगे तो आपको दोनों चीज़ें इक्वल अमाउंट में मिलेंगी।
ओके, तो अगर आप देखो, बूजो ने क्या कर लिया, बूजो ने सोचा मैं फैट खाऊंगा, तो उसने फैट खा लिया और वो क्या हो गया, मोटा। अब इस मोटापे को इंग्लिश में, साइंस के लैंग्वेज में कहा जाता है क्या, ओबेसिटी। ठीक है, ऐसे तो आप कहते हो फैट, लेकिन साइंस की लैंग्वेज में क्या कहोगे आप, ओबेसिटी। ओके, इन फैट, तो फैट किसमें होता है, समोसा में होता है, पूरी में होता है, ठीक है, स्नैक्स में मलाई, रबड़ी, पेड़ा, स्वीट्स में होता है। ठीक है, do you think he was right, क्या वो राइट था? ऑफ कोर्स वो राइट नहीं था। ठीक है, वो हम इत-, इतना सारा फैट खाना हमारे लिए, फैट खाना हमारे लिए कि-, क्या हो सकता है, हार्मफुल हो सकता है। ठीक है, ओबेसिटी होगी, ओबेसिटी से क्या होगी, बीमारियां। अब जब बीमारियों की बात कर ही रहे तो थोड़ा डेफिशिएंसी डिजीज के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। A person may be gets may be enough food to eat. ठीक है, पर्सन को थोड़ा बहुत खाना मिल जाता है खाने के लिए, बट कभी-कभी उसके अंदर न्यूट्रिएंट्स अच्छे नहीं होते हैं, और अगर न्यूट्रिएंट्स अच्छे नहीं होते और यही आप बहुत टाइम के लिए करते रहे, ठीक है, बहुत टाइम के लिए आप ऐसा खाना खाते रहे जिसमें न्यूट्रिएंट अच्छे नहीं है, तो आपको क्या होगी, डेफिशिएंसी होगी, कमी हो जाएगी उस न्यूट्रिएंट की। ठीक है, अभी अभी आप ऐसे करते रहे, फैटी फैट फैटी फैट खाते रहे, तो आपको क्या होगा, बाकी न्यूट्रिएंट्स की क्या हो जाएगी, डेफिशिएंसी। डेफिशिएंसी का मतलब, लैक का मतलब होता है क्या, कमी, लैक, एल ए सी के, इसका मतलब होता है कमी, इसका मतलब भी होता है कमी। ठीक है, आपको कमी हो जाएगी। और एक और कारण है कि अगर आप ऐसा फूड खाते रहे जिसमें क्या है, अ, न्यूट्रिएंट कम है, तो आपको उसकी भी कमी हो जाएगी। तो डेफिशिएंसी होगी, कमी होगी, कमी होगी तो क्या होगा, डिजीज होगा। ठीक है, डिसीज होगा, डिसऑर्डर होगा, बीमारियां हो जाएंगी। तो वो डिजीजेस जो, जो कि, अ, मतलब किसी न्यूट्रिएंट की कमी की वजह से होती है, डिजीज आपको और भी कारण की वजह से हो सकती है, लेकिन अगर जो आपको न्यूट्रिएंट की वजह से होती है और बहुत टाइम के लिए, लॉन्ग पीरियड के लिए, तो उसको आप क्या कहते हो, डेफिशिएंसी डिजीज कहते हो। If a person does not get enough enough protein, अगर पर्सन को प्रोटीन नहीं मिलेगा अच्छा उसके खाने में, ठीक है, तो उसकी ग्रोथ पे इफेक्ट पड़ेगा, उसकी हाइट पे इफेक्ट पड़ेगा, उसका फेस फूलने लगेगा। ये याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ठीक है, पूरा पैराग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, उसको और उसके हेयर वाइट होने लगेंगे, स्किन डिजीज, डायरिया वगैरह होने लगेंगी। If the diet is deficient, अगर डाइट, डाइट में, अगर आपके खाने में कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन दोनों की कमी है बहुत टाइम के लिए, तो आपकी ग्रोथ भी रुक जाएगी। ठीक है, पर्सन बहुत लेजी लेजी सा हो जाएगा। Okay, deficiency of different vitamin, और ये थोड़ा पेन ठीक नहीं कर रहा है, तो विटामिन्स, अलग अलग विटामिन्स की कमी की वजह से, मिनरल्स की कमी की वजह से आपको बहुत सारी बीमारियां हो सकती हैं। आप टेबल 2.3 देखो, उसको लर्न कर लो अच्छे से, क्योंकि I am sure वो आएगी। All deficiency disease can be prevented by taking, और सारी डेफिशिएंसी डिजीज से कैसे बचा सकता है, बैलेंस डाइट को लेके। Okay, in this chapter we ask the reason why. इस चैप्टर में हमने पूछा डिफरेंट डिफरेंट रीजन्स के फूड, ठीक है, अलग अलग फूड्स के बारे में पढ़ा हमने, सब कुछ इस चैप्टर में कवर कर लिया। ये देखो टेबल 2.3, देखो विटामिन ए की वजह से लॉस ऑफ विजन हो सकता है, ठीक है, आपको दिखना कम हो जाएगा, डार्कनेस होने लगेगी, ये सब होने लगेगा। विटामिन बी वन की वजह से, अगर विटामिन बी वन की कमी है तो बेरी बेरी हो जाएगा, वीक मसल्स हो जाएंगे, कम बहुत एनर्जी हो जाएगी, ठीक है। विटामिन सी अगर आप नहीं ले रहे हो तो आपको स्कर्वी हो जाएगी, ठीक है। और आपको स्कर्वी हो जाएगी ये आपको कैसे पता चलेगा? आपके ब्लीडिंग गम्स, गम्स में से खून निकलने लगेगा, ठीक है। और फिर विटामिन डी, विटामिन डी में अगर आपको कमी होगी तो आपको रिकेट्स हो जाएंगे। अब आपको कैसे पता चलेगा आपको रिकेट हो गया है? तो आपकी बोन्स बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट सी हो जाएंगी और मुड़ने लगेंगी, ठीक है। अगर आपको कैल्शियम की कमी है तो आपका बोन्स और टूथ में प्रॉब्लम होगा, आपकी बोन्स वीक हो जाएंगी, टूथ टीथ सड़ने लगेंगे, ओके। आयोडीन, अगर आपकी बॉडी में आयोडीन की कमी है तो आपको क्या होगा? गोइटर हो जाएगा। ये टेबल याद कर लेना, ओके। तो आपको, आपको कैसे पता चलेगा आपको गोइटर हुआ है, ठीक है, गोइटर थोड़ी ना आके बताएगा। तो आपका नेक जो है फूलने लगेगा, मेंटल डिसेबिलिटी, चिल्ड्रंस में मेंटल प्रॉब्लम होने लगेगी थोड़ी सी। आयरन चिल्ड्रंस में सिर्फ, ठीक है, आयरन, आयरन की प्रॉब्लम की वजह से एनीमिया होने लगेगा, ठीक है। और एनीमिया कैसे होगा आपको कैसे पता चलेगा? आपको वीकनेस होने लगेगी, ठीक है। तो द डिस्ट्रीब्यूशन वी फाइंड, यहाँ पे यही बताया कि इस चैप्टर में हमने बैलेंस डाइट के बारे में पढ़ा, डिफरेंट डिफरेंट न्यूट्रिएंट्स के बारे में पढ़ा, ओके। ये कुछ टर्म्स है, कीवर्ड्स हैं, balance diet, beri beri, carbohydrate, ये सब हम कंप्लीट कर चुके हैं। बेरी बेरी एक टाइप की बीमारी होती है, कार्बोहाइड्रेट एनर्जी, एनर्जी क्या होती है, शक्ति, फैट्स के बारे में, मिनरल्स के बारे में, न्यूट्रिएंट्स के बारे में पढ़ चुके हैं कि न्यूट्रिएंट्स कंपोनेंट्स होते हैं जो कि फूड के अंदर मिलते हैं, ठीक है। प्रोटीन के बारे में, रफेज के बारे में पढ़ा, स्कर्वी भी बीमारी होती है, स्टार्च के बारे में भी हमने पढ़ा है, विटामिन, ये सब वीडियोज में कवर है, ओके। समरी क्या है? The major nutrients in our food are carbohydrate, fat, protein, vitamin, mineral. In addition food also contain, food के अंदर डाइटरी फाइबर और वाटर होता है और ये सारे टाइप के न्यूट्रिएंट्स होते हैं। कार्बोहाइड्रेट, फैट्स हमें एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, प्रोटीन और मिनरल्स हमारे लिए ग्रोथ में हेल्प करते हैं और बॉडी की मेंटेनेंस में हेल्प करते हैं। विटामिन हमारे को बहुत सारी डिजीज से बचाता है। बैलेंस डाइट क्या होता है? सारे टाइप के फूड राइट क्वांटिटी में लेना, ठीक है, और साथ में रफेज और वाटर भी लेना। डेफिशिएंसी क्या होता है? डेफिशिएंसी होता है कमी, जो कि आपको कई न्यूट्रिएंट्स खाने की वजह से, न न्यूट्रिएंट्स खाने की वजह से, आप न्यूट्रिएंट कोई नहीं खा रहे हो तो उसकी वजह से आपको कमी हो जाएगी और आपको बीमारी होने लगेगी, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने पूरा चैप्टर एकदम कंप्लीट कर लिया है। तो अगर आपको एक्सरसाइजेस भी बहुत अच्छे से समझनी है और सॉल्व करनी है तो आप नेक्स्ट वीडियो जरूर देखना। Thank you very much.